Hello friends, welcome to my YouTube channel englishwithmaya. And कैसे हैं सभी लोग? आई होप अच्छे होंगे फ्रेंड। तो फ्रेंड हमारी सीरीज चल रही है pronoun की, जिसमें हम लोग pronoun का एक पार्ट हम लोग पढ़ चुके हैं, जिसमें हम लोगों ने पर्सनल pronoun प्लस डेफिनेशन उसके कुछ रूल्स को देखे हैं। आज हम लोग ये सेकंड क्लास है जिसमें हम लोग pronouns के जितने भी पार्ट्स बचे हैं उनको कवर करने वाले हैं। तो चलिए फ्रेंड्स क्लास को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। देखते हैं आज का pronoun. तो सेकंड हमारा क्या होता है? सेकंड हमारा होता है पर्सनल pronoun. वो इनडेफिनेट pronoun पहला होता है पर्सनल, सेकंड होता है इनडेफिनेट। ठीक है, तो चलिए देखते हैं इनडेफिनेट pronoun कौन कौन से होते हैं। जैसे जिनमें क्या लगा हो, वन, बॉडी, थिंग्स, मतलब जैसे सम वन, समबडी, ठीक है, समथिंग, ये सारे क्या होते हैं इनडेफिनेट। मतलब कि जो इनडेफिनेट का मतलब होता है जो कोई निश्चित pronouns ना हो, मतलब उनकी संभवतः जो नीड होती है, मतलब कि जो इनडेफिनेट होती है, डेफिनेट चीज़ें नहीं होती हैं इनमें। इसमें मतलब कुछ चीज़ें प्रोवाइड की जाती हैं, जैसे कि समवन मतलब कि कुछ लोग, somebody, no one, nobody, anybody, anyone, everyone, everybody are is called indefinite pronoun. ये सारे pronouns जितने भी हैं ये क्या कहलाते हैं? ये कहलाते हैं indefinite pronoun. These words are used as singular and takes a singular verb. और ये हमेशा कैसे वो होते हैं, सिंगुलर हमेशा काउंट किए जाते हैं और हमेशा ये अपने साथ क्या लेते हैं, सिंगुलर वर्ब लेते हैं। ये बात आप अच्छे से याद रख लीजिए। सिंगुलर काउंट किए जाएंगे और इनके साथ हमेशा सिंगुलर वर्ब आएगी। These words are used for person, और हमेशा ये पर्सन के लिए यूज़ किए जाएंगे। किसके लिए? पर्सन के लिए यूज़ किए जाएंगे। तो इसके स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप लोग, ठीक है। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वन। देखिए, something, nothing, anything, everything are is called indefinite pronoun. ये भी आपको पता है, समथिंग, समबडी वाले, सम, समथिंग वाले जिसमें थिंग भी लग जाए, तो ये हमेशा किसके लिए, these words are used singular, this singular verb, मतलब ये हमेशा किसके लिए यूज हो जाएंगे, ये भी थिंग्स के लिए यूज होंगे, वो पर्सन के लिए यूज होते हैं। और ये समथिंग, नथिंग, एनीथिंग, ये सब किसके लिए यूज होंगे, थिंग्स के लिए, ठीक है। ये भी बात आप अच्छे से याद रख लीजिए। चलिए देखिए, जैसे कि है some, most, any, all, few, one etcetera are called indefinite pronoun, ठीक है। ये भी सारे इनडेफिनेट pronoun है। These are used हाँ according to the sense and nature of the sentence, मतलब ये हमेशा किस, कैसे यूज होते हैं, सेंटेंस के अकॉर्डिंग और उनके ए, मतलब क्या सेंस है उनके अकॉर्डिंग ये सारे pronouns यूज होते हैं, ठीक है। किसमें, इनडेफिनेट pronoun. देख लेते हैं अब इनके फॉर एग्जाम्पल। देखिए जैसे क्या है, someone are waiting for you, समवन आर, अब देखिए यहाँ पे आर लगा दिया गया है इसलिए ये रॉन्ग होगा, क्योंकि समवन हमेशा कैसे काउंट किए जाते हैं, सिंगुलर, तो इनके साथ वर्ब भी कैसी आती है, सिंगुलर। तो यहाँ पे वर्ब आर लिखा है, ठीक है। देखिए जैसे someone has told this story, अब यहाँ पे बिल्कुल सही दी गई है क्योंकि हम यहाँ पे जो वर्ब है सिंगुलर है, ठीक है। तो कई लोग यह स्टोरी को कह चुके हैं, तो ये बिल्कुल सही है। और इसमें अगर इज लग जाता तो ये भी सही हो जाता, ठीक है। Nothing are impossible, impossible in this world, nothing are नहीं होगा, नथिंग इज होगा। क्या होगा? Nothing is impossible in this world, तब सही हो जाता अगर इज लग जाता, ठीक है। तो ये आपके सारे किसमें काउंट होंगे, सारे सिंगुलर में काउंट होते हैं, तो इस वजह से सिंगुलर वर्ब भी लेंगे, ठीक है। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वन। देखिए सम का जैसे यूज है, सम इज यूज्ड विद, हमेशा किसमें हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव यूज होता है और इंट्रोगेटिव में लगभग ट्वेंटी परसेंट इंट्रोगेटिव पे ये यूज हो जाता है। क्या? सम। तो आप ये बात अच्छे से याद रख लेंगे कि सम हमेशा हंड्रेड परसेंट तो पॉजिटिव पे ही इसका सेंस बनेगा और इंट्रोगेटिव ट्वेंटी परसेंट हो सकता है। एनी का देखिए यूज क्या होता है, एनी अधिकतर मतलब हंड्रेड परसेंट ही हमेशा निगेटिव थॉट्स के लिए यूज होता है और ये इंट्रोगेटिव भी यूज होता है। हंड्रेड परसेंट निगेटिव और इंट्रोगेटिव दोनों के लिए यूज होता है। जैसे सम पॉजिटिव के लिए हंड्रेड परसेंट और ट्वेंटी परसेंट इंट्रोगेटिव, और इसी तरीके any hundred percent negative hundred percent interrogative दोनों के लिए यूज होता है, ठीक है। चलिए फॉर एग्जांपल देखिए, I have some money in the, I have some money in the bank, है ना। अब देखिए यहाँ पे क्या है, I have some money in the bank. अब यहाँ पे ए, किसकी बात हो रही है कि मेरे पास कुछ पैसे हैं कहाँ, बैंक में। तो यहाँ पे पॉजिटिव मतलब बात हो रही है, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पे क्या यूज हुआ है, मतलब कि सम किसके लिए, मनी के लिए यूज किया गया है। तो यहाँ पे पॉजिटिव बात हो रही है, तो इसीलिए यहाँ पे हम क्या लगाएँगे, जो वर्ब लगे क्या लगे, हैव, ठीक है। I don't have any money in the bank. अब यहाँ पे क्या किया जा रहा है, I don't have मतलब कि मेरे पास कोई भी पैसा नहीं है कहाँ, बैंक में। तो यहाँ पे निगेटिव थॉट्स यूज हो रहे हैं, तो निगेटिव के लिए हम क्या लगाते हैं, एनी। मैंने बताया था ना हंड्रेड परसेंट, तो देखिए यहाँ पे एनी लगा है, एनी मनी, ठीक है, कुछ के लिए। अब देखिए जैसे have you some money in the bank, अब इंट्रोगेटिव सेंटेंस है तो यहाँ पे सम भी आ सकता है, ठीक है, और एनी भी आ सकता है। मतलब कि मेरे पास कुछ कुछ आ, क्या तुम्हारे पास कुछ पैसा है बैंक में, मतलब इंट्रोगेटिव सेंस में पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे देखिए एनी लगाया गया है इंट्रोगेटिव सेंटेंस में, एनी भी लग सकता है, सम भी लग सकता है, दोनों ही लग सकते हैं इस सेंस में, ठीक है।
चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वन। अब सम और आल का यूज़ देख लीजिए। सम हमेशा काउंटेबल पे यूज़ किया जाता है, वो भी पर्सन के लिए। किसके लिए? पर्सन के लिए हमेशा सम यूज करते हैं। काउंटेबल ये होता है pronoun. और जो आल होता है, ठीक है, जो आल होता है ये हमेशा अनकाउंटेबल होता है, ये हमेशा किसके लिए यूज किया जाता है? थिंग्स के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। तो जो भी अनकाउंटेबल चीज़ें होती हैं वो हमेशा कैसी होती हैं? सिंगुलर होती हैं, ठीक है, वो हमेशा सिंगुलर होती हैं, तो इस वजह से हमेशा वर्ब भी कैसी लेगा? सिंगुलर लेगा, ठीक है। और सम हमेशा क्या होता है? काउंटेबल होता है, तो काउंटेबल तो अधिकतर क्या होता है, मतलब सिंगुलर भी हो सकता है, प्लूरल भी हो सकता है, तो ये किसमें चूज किया जाएगा? प्लूरल पर्सन पे, तो इसके साथ वर्ब भी कैसी आएगी? प्लूरल, ठीक। चलिए देख लेते हैं कुछ एग्जाम्पल इसके। देखिए जैसे कुछ अच्छा है तो सम इज़ गुड, ये सेंस तो मतलब देखा जाए तो सिंगुलर यूज हो रहा है। जैसे कुछ लोग अच्छे हैं, ठीक है, तो सम आर गुड, तो यहाँ पे कुछ लोगों की बात हो रही है, ये मतलब एक देखा देखा जाए तो यहाँ पे प्लूरल सेंस निकल रहा है, तो इसलिए यहाँ पे वर्ब कैसी लगी है? प्लूरल। ऑल इज़ वेल, सब कुछ अच्छा है, ठीक है, तो ये क्योंकि चीज़ों के लिए बात हो रही है तो यहाँ पे हो रहा है मतलब कि इज लग रहा है, सिंगुलर वर्ब लग रही है। ऑल आर यूज्ड मतलब सब लोग बढ़िया है, यहाँ सारी चीज़ों की बात हो रही है, ठीक है, लोगों की बात हो रही है तो इसलिए यहाँ पे आर लगाएंगे, ठीक है। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वन। जैसे कि सम आल के बाद ऑफ लग जाए, फिर उसके बाद द लग जाए, सम ऑफ या फिर ऑल ऑफ द, अगर इसके बाद अनकाउंटेबल थिंग्स मतलब आता है नाउन तो हमेशा वो सिंगुलर काउंट किया जाएगा और इसके साथ वर्ब भी कैसी लगेगी? वर्ब भी हमेशा सिंगुलर काउंट होगी, ठीक है। अगर अनकाउंटेबल नाउन आ रहा है सम ऑफ द के बाद तो वो सिंगुलर यूज होगी और उसके साथ वर्ब भी कैसी लगेगी? सिंगुलर। अगर इनके बाद सम ऑफ द या फिर ऑल ऑफ द के बाद अगर काउंटेबल नाउन आ रही तो उसके साथ हमेशा प्लूरल नाउन और उसके साथ वर्ब भी कैसी लगेगी? प्लूरल लगेगी, ठीक है। तो इतना आप लोग अच्छे से याद रख लेंगे। देखते हैं for example, some of the milk is हाँ dispersed, some of the milk is disperse. अब देखिए यहाँ पे सम ऑफ द आया है और उसके बाद क्या है? मिल्क। मिल्क हमेशा होता है अनकाउंटेबल नाउन, ठीक है, तो मिल्क हमेशा होता है अनकाउंटेबल नाउन, तो अनकाउंटेबल नाउन के साथ हम क्या हो जाते हैं? अनकाउंटेबल नाउन हमारा सिंगुलर होता है, तो उसके अकॉर्डिंग हमारी यहाँ देखिए वर्ब भी कैसी लगी है, सिंगुलर यूज की गई है। अब जैसे यहाँ पे क्या है, सम ऑफ द बॉयज़। अब यहाँ सम ऑफ द के बाद क्या है, बॉयज़। बॉयज़ क्या है हमारा, बॉयज़ हमारा है काउंटेबल नाउन, तो हमेशा प्लूरल लगेगा, ठीक है, प्लूरल यूज होगा तो इसके साथ वर्ब भी कैसे लगेगी, प्लूरल, सो ये भी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है।
चलिए अब देख लेते हैं आपका इंट्रोगेटिव pronoun. अभी तक हम लोगों ने क्या पढ़ा, इनडेफिनिट pronoun. इंडेफिनिट pronoun आप अच्छे से समझ चुके होंगे, ठीक है। अगर एक बार में नहीं समझ में आता तो आप दोबारा से एक बार फिर से रिवाइज कर लिया करिए, फिर से दोबारा एक बार वीडियो देख लिया करिए तो ज़्यादा अच्छे से समझ, जो चीज़ें नहीं समझ में आती तो दोबारा देखिए तो बिल्कुल समझ में आ जाएंगे। और फ्रेंड्स ये जो ए, हम लोग पढ़ रहे हैं चैप्टर वाइज, ये आपके EMRS TGT PGT, UP TGT PGT, DSSSB या फिर कोई भी ऑल वन एग्जाम, ये सबके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट, क्योंकि बेसिक से बिल्कुल एडवांस लेवल तक की आपकी जैसी भी grammar है वो सब हम लोग पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो सबके लिए इंपॉर्टेंट है, जितने भी रूल्स बताए जा रहे हैं इतने डीपली रूल्स कोई आपको जल्दी से किसी क्लास में देखने को नहीं मिलेंगे। एक ही दो क्लास होंगी जिनमें देखने को मिल सकते हैं, बाकी अदर किसी में नहीं, ठीक है। तो चलिए पढ़ते हैं इंट्रोगेटिव pronoun. इंट्रोगेटिव pronoun कौन कौन से होते हैं? When W H word is used as a pronoun in a sentence it is called interrogative. जितने भी डब्ल्यू एच वर्ड वाले होते हैं वो अधिकतर क्या होते हैं, सारे इंट्रोगेटिव pronouns. जैसे व्हेन हो गया, व्हाट हो गया, वाई हो गया, ठीक है, विच हो गया, ये सारे क्या होते हैं, डब्ल्यू एच फैमिली होती है। तो ये सारे pronouns क्या होते हैं, इंट्रोगेटिव pronouns कहे जाते हैं, ठीक है। देखिए जैसे क्या लिखा गया है, जैसे लिख दिया जाए अगर डब्ल्यू एच है, फिर उसके बाद देखिए है ना डब्ल्यू एच है, फिर उसके बाद कोई सा ए, मतलब कि वो आ जाए, जैसे कि pronoun आ जाए, सब्जेक्ट, वर्ब, फिर देखिए डब्ल्यू एच के बाद एक हेल्पिंग वर्ब आता है, फिर उसके बाद सब्जेक्ट आता है, फिर उसके बाद वर्ब, फिर उसके बाद अदर वर्ड आते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे क्या लगा हुआ है, एक हमारा रूल होता है जिसमें डब्ल्यू एच से पहले लग के आता है, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब होती है, फिर सब्जेक्ट, फिर वर्ब, फिर ऑब्जेक्ट, ठीक है। और दूसरा क्या होता है, देखिए सेकंड क्या होता है हमारा, जैसे डब्ल्यू एच हो गया, फिर उसके बाद नाउन, उससे रिलेटेड नाउन, फिर हेल्पिंग वर्ब, फिर सब्जेक्ट, ठीक है, फिर वर्ब, फिर ऑब्जेक्ट। तो ये क्या होता है, ये एडजेक्टिव होता है। यहाँ पे जो ये डब्ल्यू एच होता है ये क्या बन जाता है, एडजेक्टिव का काम करता है, क्योंकि नाउन के पहले आता है। ओके, तो चलिए देख लेते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे where do you live in Delhi, तो यहाँ पे देखा जाए तो जो वेयर है तो यहाँ पे ये, ये क्या काम कर रहा है, यहाँ पे ये इंट्रोगेटिव क्या कहते हैं, हाँ इंट्रोगेटिव। जैसे अब यहाँ पे जैसे क्या है, which car do you like, which car यहाँ पे एडजेक्टिव काम कर रहा है और यहाँ पे ये पर्सनल का काम कर रहा है, ठीक है। तो which car do you like, तो इस टाइप से ये हमारे होते हैं इंट्रोगेटिव। चलिए अब हम लोग पढ़ेंगे पजेसिव pronouns. पजेसिव pronouns कौन से होते हैं, जिनसे रिलेटिव pronouns बनते हैं। The case of pronouns when a pronoun is use to show हम्म possessive a ownership, position of ownership in a sentence is called possessive case, है ना। पजेसिव केस तो आप जानती हैं, जो मतलब कि क्या हो, किन्हीं सब्जेक्ट मतलब कि pronoun से जो पजेसिव बनते हैं उन्हीं को हम बोलते हैं पजेसिव pronoun. जैसे देखिए सब्जेक्ट हमारा जैसे आई है, आई क्या होता है, ये सारे पर्सनल pronoun होते हैं, आई, वी, दे, यू, ठीक है। तो इनको जब हम पजेसिव में चेंज करेंगे तो एक बनता है पजेसिव pronoun, एक बनता है पजेसिव एडजेक्टिव, ठीक है, और एक बनता है ऑब्जेक्टिव केस, एक बनता है रिफ्लेक्सिव pronoun. तो देखिए अब ये पूरी सीट देखिए, जैसे क्या है, आई है, आई हमारा पर्सनल pronoun, तो इसका पजेसिव pronoun बनाएंगे तो बन जाएगा माइन। क्या बन जाएगा, माइन। अगर इसका एडजेक्टिव बनाएंगे पजेसिव एडजेक्टिव तो बनेगा माई, ठीक है। और इसका ऑब्जेक्टिव केस बनाएंगे तो मी बनेगा, आई का मी ऑब्जेक्टिव केस। अगर रिफ्लेक्सिव pronoun बनाएंगे तो my self बनेगा। वी है जैसे, वी का तो आपका बन जाएगा पजेसिव pronoun आवर्स, और पजेसिव एडजेक्टिव आवर बनेगा, और पजेसिव ऑब्जेक्टिव केस अस बनेगा, और रिफ्लेक्सिव pronoun our self बनेगा। इसी तरीके यू का योर्स बन जाएगा आपका पजेसिव pronoun, ठीक है। और इसका योर क्या हो जाएगा, इसका योर पजेसिव एडजेक्टिव और इसका यू बन जाएगा ऑब्जेक्टिव केस, योर सेल्फ और योर सेल्फ्स दोनों ही बन जाता है इसका रिफ्लेक्सिव pronoun. ही का इसी तरीके हिज बन जाएगा आपका पजेसिव pronoun, और हिज, हिज भी यहाँ पे क्या बनेगा, बनेगा पजेसिव एडजेक्टिव, दोनों ही सेम रहते हैं, और हिम बनेगा पजे ऑब्जेक्टिव केस और हिमसेल्फ बनेगा आपका रिफ्लेक्सिव pronoun. इसी तरीके सी का hers, her, her, herself, its का ये सारे आपको याद करना है। इट्स हो जाएगा इसका इट्स, ठीक है, इसका इट, इट सेल्फ। इसी तरीके there, theirs, there और देम, देमसेल्फ्स। ये सारा आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए क्योंकि ये हर चीज़ में काम आने वाला है, ठीक है। क्योंकि आपका ऑब्जेक्टिव केस पूछा जाए तो आपका ऑब्जेक्टिव केस याद होने चाहिए, पजेसिव केस पूछा जाए तो पजेसिव केस याद होने चाहिए, पजेसिव pronoun पूछा जाए या पजेसिव एडजेक्टिव दोनों ही याद होने चाहिए, और रिफ्लेक्सिव pronoun भी, ठीक है। चलिए आई होप स्क्रीनशॉट ले चुके होंगे। चलिए अब हम लोग देखते हैं फॉर एग्जांपल इनके, जैसे क्या है, दिस इज योर, क्या है, दिस इज योर, तो योर तो क्या होता है आपका, अभी हम लोगों ने पढ़ा ना, दिस इज योर, तो योर नहीं होगा, अगर यहाँ पे हो जाए योर्स, ठीक है, तो हमारा ये करेक्ट हो जाएगी। जैसे यहाँ पे क्या है, दैट इज, क्योंकि ये हमारा पजेसिव pronoun नहीं है, ये हमारा एडजेक्टिव, तो एडजेक्टिव के बाद क्या आनी चाहिए, या तो फिर एक नाउन आनी चाहिए तो सही हो जाता है। यहाँ पे माई भी क्या है हमारा, ये देखिए माई हमारा क्या है, एडजेक्टिव है, इसके बाद ये तो फिर एक नाउन आएगा तो सही हो जाएगा। नाउन नहीं है तो क्या आना चाहिए, माइन। पजेसिव pronoun क्या आना चाहिए, that is mine, तो सही हो जाता है। ठीक है, तो possessive adjective is used with a noun, मतलब हमेशा पजेसिव एडजेक्टिव के साथ हमेशा क्या आता है, नाउन आती है। If you use without, अगर बिना नाउन के यूज होगी तो वो सेंटेंस क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा, है ना। जैसे देखिए क्या है, दिस इज योर बुक। अब देखिए योर हमारा क्या एडजेक्टिव, उसके साथ नाउन आया है तो ये बिल्कुल करेक्ट है। इसी तरीके जैसे दैट इज़ माई बुक, अब माई क्या है, ये भी एडजेक्टिव है, उसके साथ नाउन लिया है तो ये करेक्ट है। तो आप ये समझ लीजिए जितने भी पजेसिव एडजेक्टिव होंगे तो वो अपने साथ हमेशा नाउन लेते हैं, और जितने भी पजेसिव pronoun होते हैं उनको नाउन की आवश्यकता नहीं होती है। ठीक है, बात क्लियर हो गई ना। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वन। देखिए इनका रूल आप देख लीजिए, जैसे क्या है, that is her hers house. अब यहाँ पे हर्स नहीं होगा, क्या हर्स नहीं होगा, यहाँ पे क्या होगा, हर होगा। हर क्या है आपका, पजेसिव एडजेक्टिव है। ठीक है, और ये क्या हो जाता है, हर्स आपका बन जाएगा ऑब्जेक्टिव केस, तो इसलिए ये गलत हो जाएगा, यहाँ पे हर होता तो सही हो जाएगा। दिस इज देयर्स नहीं होगा, यहाँ पे देयर, देयर क्योंकि हमारा एडजेक्टिव पजेसिव एडजेक्टिव होता है तो यहाँ पे देयर होना चाहिए, तो इस अगर देयर होता तो सही हो जाता, वरना ये क्या है, रॉन्ग है। The possessive pronoun is used without noun, if we use, हाँ, if we use with noun the sentence with wrong. बात क्लियर हो गई ना। तो दैट हाउस इज हर्स, देखिए हर्स क्या है आपका, यहाँ पे पजेसिव pronouns है तो इसको किसी नाउन की आवश्यकता नहीं है, तो ये बिल्कुल करेक्ट है। दिस स्कूल इज देयर्स, ये भी देयर्स भी आपका पजेसिव pronoun है तो इसको भी किसी नाउन की आवश्यकता नहीं है, तो ये भी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, ये थी आपके पजेसिव pronoun, तो आप वो चार्ट याद कर लीजिए, उसी से आपके बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। ओके, चलिए अब हम लोग देखेंगे रिलेटिव pronoun. क्या है relative pronoun, who, which and that are is called relative. ये तीनों ही क्या होते हैं आपके relative pronoun, who, which, that, ये तीनों मोस्ट इंपॉर्टेंट ये रूल्स हैं, आप इनको अच्छे से याद करेंगे। चलिए जो हम लोग पढ़ रहे हैं, देखिए जब हमारा सब्जेक्ट क्या हो, रियल हो, तो वर्ब भी कैसी लगती है, रियल लगती है, और अगर फॉल्स हो तो वर्ब भी क्या होती है, फॉल्स हो जाती है। ठीक है, जैसे यहाँ पे क्या है, हु है, हु हमेशा क्या लेगा, इज लेगा, आर भी ले सकता है, एम भी ले सकता है। अगर शी है तो सी के अकॉर्डिंग इज हो जाएगा, यू है तो यू के अकॉर्डिंग आर, आई है तो आई के अकॉर्डिंग एम हो जाएगा। जैसे देयर है, देयर है ना, दे बॉय के अकॉर्डिंग क्या हो गया, इज आएगा, और आर बॉयज होगा तो उसके अकॉर्डिंग आर लग जाएगा। ठीक है, बात क्लियर हो गई ना। चलिए अब देख लेते हैं इनके कुछ एग्जाम्पल। जैसे क्या है, You are the boy who has have won the match. अब देखिए हु हमेशा अपने से जो एडज मतलब एडजेसेंट जो नाउन होती है उनके अकॉर्डिंग आगे हम क्या लगाते हैं, वर्ब लगाते हैं। तो इसके पहले क्या है, द बॉय। तो हु अधिकतर किसके लिए यूज होता है, हमेशा लिविंग थिंग्स के लिए यूज होता है, मतलब कि पर्सन के लिए यूज होता है, ठीक है। और जो दैट होता है वो दोनों के लिए, दैट हमेशा यूज हो जाता है लिविंग और नॉन लिविंग दोनों के लिए यूज होता है, ठीक है। और जो विच यूज होता है, विच हमेशा किसके लिए, नॉन लिविंग थिंग्स के लिए, ठीक है। नॉन लिविंग थिंग्स के लिए विच यूज करते हैं, लिविंग थिंग्स के लिए हु यूज करते हैं। लिविंग थिंग्स के लिए क्या यूज करते हैं, हु यूज करते हैं। नॉन लिविंग और लिविंग दोनों के लिए क्या यूज करते हैं, दैट यूज करते हैं। अगर ये दोनों ही सेंटेंस में ना हो तो आप दैट यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये भी बात आप अच्छे से याद रखेंगे। तो देखिए यहाँ पे क्या हु है, हु के पहले क्या है, कोई पर्सन है, मतलब लिविंग थिंग्स है, ठीक है। तो इसके देखिए यू, यू की जो यहाँ पे ये, ये है वर्ब, हेल्पिंग वर्ब है, तो ये यू का है, लेकिन ये, ये द बॉय का इधर लगेगा जाके। तो the boy who, who the boy क्या है, सिंगुलर, तो इसके अकॉर्डिंग क्या लगेगी, हैज। अगर यहाँ पे द बॉयज होता तो लग जाती हैव, ठीक है। तो वन द मैच, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, you are the boy who has won the match, तब ये करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए जैसे क्या है, नाउन या pronoun आपका सिंगुलर हो या प्लूरल हो, ठीक है। हु, विच, दैट, अगर ये तीनों में से आता है, तीनों ही वर्ड आते हैं, कोई सा भी एक आता है, इसका मतलब क्या होता है, जो। तो इसके बाद जो मतलब कि वर्ब लगेगी वो कैसी लगेगी, सिंगुलर या प्लूरल लगेगी। किसके अकॉर्डिंग, इसके अकॉर्डिंग। ये नाउन अगर हमारा सिंगुलर है तो सिंगुलर वर्ब लगेगी, अगर प्लूरल है तो प्लूरल। अभी बताया ना, बिल्कुल वैसे ही। देखिए जैसे फॉर एग्जांपल देखिए, जैसे क्या है, the books that I bought yesterday was costly. अब देखिए वाज या वर लगाएँगे, देखिए the books, the books that I bought yesterday, ठीक है। अब यहाँ पे वाज ना लगा के हम क्या लगाएँगे, वर, क्योंकि यहाँ पे द बुक्स की बात हो रही है। किसकी बात हो रही है, द बुक्स. और द बुक्स कैसी है, प्लूरल है, प्लूरल थिंग्स हैं, तो इसके लिए हम देखिए दैट मैंने बताया था ना कि नॉन लिविंग चीज़ों के लिए और लिविंग दोनों के लिए। तो यहाँ पे नॉन लिविंग चीज़ें हैं ना, तो इनके लिए हम क्या लगाएँगे, क्योंकि हमारा सब्जेक्ट हमारा है मतलब प्लूरल, तो वर्ब भी कैसे लगेगी, plural. I am going to buy the car which was my dream. देखिए I am going to क्या है यहाँ पे, ये ट्रे है, नहीं बाय द कार है। I am going मतलब कि मैं कार खरीदने जा रहा हूँ, विच वाज माई ड्रीम, जो मेरा सपना है, ठीक है। तो यहाँ पे विच ये तो हो गई, इसके अकॉर्डिंग एम लग गया, ठीक है, इनके लिए हो गया। लेकिन जो द कार है इसकी वर्ब इधर लगेगी। द कार कैसा सिंगुलर है, तो विच देखिए इसके लिए आया है द कार के लिए, जो कि नॉन लिविंग थिंग्स के लिए यूज होता है। तो द कार के अकॉर्डिंग हम यहाँ पे क्या लगाएँगे, वाज, क्योंकि ये सिंगुलर सब्जेक्ट है तो वर्ब भी कैसे लगेगा, सिंगुलर, ठीक है।
ये देखिए यहाँ पे बताया गया है कि नॉन लिविंग थिंग्स के लिए विच यूज करते हैं, लिविंग थिंग्स के लिए हु यूज करते हैं, नॉन लिविंग और लिविंग दोनों के लिए क्या यूज करते हैं, दैट। अभी मैंने बताया ना रूल, ये रूल आप अच्छे से स्क्रीनशॉट कर लीजिए, लिख लीजिए, ठीक है। तो ये आपके हमेशा काम आने वाले। देखिए जैसे क्या है, this is the building which was build in single month. अब यहाँ पे बताया गया है कि विच करेक्ट है कि नहीं, तो द बिल्डिंग कैसी है, नॉन लिविंग थिंग्स है, उसके अकॉर्डिंग विच बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। चलिए अब देख लेते हैं next, she is one of those doctors who do not लगेगा कि डज नॉट लगेगा, हेल्प द पुअर। अब देखिए यहाँ पे एक दोज डॉक्टर्स मतलब कि प्लूरल नाउन्स है, तो प्लूरल नाउन्स के अकॉर्डिंग हम वर्ब भी कैसे लगेगी, प्लूरल। तो यहाँ पे डज ना लगा करके हम क्या लगाएँगे, डू, ठीक है। चलिए अब हम समझ लेते हैं हु और होम के बारे में। देखिए हु यूज फॉर लिविंग के लिए बिल्कुल सही है, और रिलेटिव pronouns के तरीके भी यूज होता है। सब्जेक्ट मतलब कैसा, अगर सब्जेक्ट के रूप में यूज हो रहा है तो रिलेटिव pronoun, ठीक है। और इसको हमेशा किसकी तलाश होती है, कोई सब्जेक्ट की तलाश होती है, किसको, हु को। और हुज, हुज किसको करता है, ये पोजीशन के लिए हमेशा यूज होता है, किसका है, जिसके लिए। और होम, होम का मतलब होता है किसको, ये हमेशा ऑब्जेक्ट की तलाश करता है, हु हमेशा सब्जेक्ट की तलाश, और होम हमेशा ऑब्जेक्ट की तलाश, और इसको पोजीशन की तलाश होती है हुज को। और विच किसका, ये भी एक रिलेटिव pronoun है जो कि नॉन लिविंग थिंग्स के लिए यूज होता है। ये हमेशा सिलेक्शन पे चॉइस करता है कि वो लिविंग थिंग्स है कि नॉन लिविंग थिंग्स है, ठीक है। दैट किस पे यूज होता है, लिविंग के लिए भी यूज होता है, नॉन लिविंग दोनों के लिए यूज होता है, ठीक है। बात क्लियर होगी ना। चलिए देखिए जैसे क्या, whom do you like most, मतलब कि तुम किसको पसंद करते हो सबसे ज़्यादा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आया, होम। तो the boys whose parents are allowed are staying with us, यहाँ पे क्या लगेगा, हु लगेगा कि होम लगेगा, कि हुज लगेगी, विच। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, हुज पेरेंट्स, किसके पेरेंट्स की बात हो रही है, तो यहाँ पे हुज लगेगा, ठीक है। तो ये थे हमारे रिलेटिव pronoun, ओके। और बाकी की क्लास हम लोग कल करने वाले हैं, ओके फ्रेंड। जितने भी हम pronouns बचे हैं वो हम लोग नेक्स्ट सेशन में करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, क्लास को अब हम लोग ओवर करेंगे। ओवर करने से पहले अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। Thank you so much.